चलो बच्चे, तो आज हम लोग पढ़ेंगे गुणनखंड प्रमेय, फैक्टर थ्योरम। तो बेटा फैक्टर थ्योरम क्या होता है, इसको पढ़ना बहुत ही ज़रूरी है, नहीं तो आप जो 2.4 का क्वेश्चन नंबर सेकंड है वहाँ से नहीं पढ़ पाओगे, ठीक है, समझ में नहीं आएगा। तो पहले मैं फैक्टर थ्योरम लिख देता हूँ। हाँ, आप लोग NCERT किताबें लिए हो? बोलो हाँ। NCERT जो भी बच्चे बुक लिए हैं ना बच्चा, वो खोल लें पेज नंबर 48, पेज नंबर 48 खोल लीजिए सभी बच्चे, पेज नंबर 48 NCERT बुकों में, ठीक है। वहाँ पे देखो गुणनखंड प्रमेय की हेडिंग पड़ी है और ये क्या है यहाँ पे मैं लिख देता हूँ। कह रहा कि यदि पी ऑफ यक्स घात n is greater than और इक्वल वन वाला एक बहुपद हो, देखो ये है गुणनखंड प्रमेय, ठीक है, लिखो इसे या समझो, मतलब ये एक प्रमेय है जो कि आपके लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। राहुल यादव जी गुड इवनिंग बच्चा, पढ़ाई कर लो बाबू, ठीक है। और ए कोई वास्तविक संख्या हो तो, और ए कोई वास्तविक संख्या का मतलब रियल नंबर हो तो क्या होता है वो मैं दिखा रहा हूँ, ठीक है, देखो ध्यान से। कोई वास्तविक संख्या हो तो, हो तो देखो यहाँ से समझो, अगर ये ऐसी कंडीशन होती तो इसमें दो आ, मतलब फार्मूले बनते हैं, वो आपको याद करना है, समझ के चलना है। तो पहला x minus a P of x का एक गुणनखंड होता है, पी ऑफ एक्स का एक गुणनखंड होता है। रुको मैं हटता हूँ, इसका स्क्रीनशॉट कर लेना, ठीक है। देखो बच्चा ये समझने वाला पॉइंट है, अभी मैं इसको समझाऊंगा जब क्वेश्चन करवाऊंगा, क्वेश्चन करवाऊंगा तो इसको करवाऊंगा, ठीक है। रूबी द्विवेदी कुछ समझ में आ रहा है तुम्हें कि नहीं आ रहा है ना? आगे लिखो, यदि P of A equal zero हो, लिखो, और यहाँ लिखो दूसरा सेकंड लिखो, ये पहला कंडीशन है कि यदि x minus a P of x का एक गुणनखंड होता है, गुणनखंड होता है तो क्या होता है बच्चा, पी ऑफ ए इक्वल क्या होता है, जीरो होता है। ये इसका फर्स्ट कंडीशन है, ठीक है।
दूसरा लिखो, यदि P of A equal zero ये होता है, हो तो यदि पी ऑफ, देखो इसमें दो कंडीशन बनती है बच्चा गुणनखंड प्रमेय में। कह रहा है कि यदि पी ऑफ ए घात n is greater than or equal वाला बहुपद हो, मतलब कहने का यह है कि जो बहुपद हो वो एक घात का हो, एक घात से जो है बहुपद का जो मान है एक घात से बड़ा ना हो, मतलब एक घात हो या फिर एक घात के बराबर हो, यानी दो घात बहुपद ना हो, ठीक है। ऐसा अभी जब क्वेश्चन लिखूंगा तो सब क्लियर हो जाएगा, क्वेश्चन लिखूंगा तो सब क्लियर हो जाएगा, ठीक है, एकदम क्लियर हो जाएगा, डोंट वरी। चलो इसको लिख लो, बस लिख लो, अभी इसका काम लगेगा। अगर ये जीरो हो तो x minus a, x minus a P of x का एक गुणनखंड होगा, पी ऑफ एक्स का एक गुणनखंड होगा। देखो मैं अब समझा रहा हूँ तुम्हें, समझो। ये तो वैसे कह रहा है कि यदि हाँ फलाने फलाने के बाप हैं तो उनके बेटवा होंगे, और दूसरा यदि फलाने फलाने के बेटवा हैं तो उनके बाप होंगे। ये तुम्हें कम समझ में आया होगा, ऐसे समझ लो कि जैसे मान लो हमारे पिताजी हैं, हम हैं, तो ये पहला ये कहना चाहता है कि x minus a P of x का एक गुणनखंड होता है, यानी हम जो है अपने पिताजी के लड़के हैं, ठीक है। दूसरे में क्या कह रहा है कि हम अपने पिताजी के लड़के हैं यदि हमारे पिताजी हमारे पिता हैं। ये तुम्हें कम समझ में आएगा थोड़ा सा, आप क्वेश्चन करवाएंगे तो समझोगे अच्छे से। इसका स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है, समझ लो इसको। चलो ये दो कंडीशन होती है बेटा, ठीक है। ये क्या होता है, ये दो कंडीशन होती है। अब इसका प्रूफ करना है, ठीक है, अब इसको प्रूफ भी करना है ना भाई, प्रमेय है तो ये जरूरी है करना। प्रूफ को देखो, आपने शेषफल प्रमेय पढ़ा था रिमाइंडर थ्योरम में, P of x equal x minus a into Q of x पढ़ा था ना, और इंटू are of x, बोलो पढ़ा था कि नहीं बच्चा? अरे ऐसे समझ लो भाई कि भाज्य बराबर ये क्या था, भाजक गुणे भागफल धन शेषफल, ये होता है, होता है कि नहीं होता ना बच्चा? तो ये होता है। तो भाई सीधी सी बात है, अगर ये होता है तो फिर प्रॉब्लम क्या है, हाँ क्या समस्या है? अगर ये होता है तो तुम एक काम करो, आ, हमें पता है कि हमें क्या करना है, गुणनखंड प्रमेय करना है, और गुणनखंड प्रमेय में क्या होता है, आर ऑफ एक्स जीरो होता है। भाई सीधी सी बात है, जीरो होता शेषफल की नहीं, कैसे देखो समझो, समझो बेटा यहाँ समझो। जैसे अगर हम पैंतीस, अगर पैंतीस को हम सात से भाग करते हैं तो बोलो जीरो आता है कि नहीं, शेषफल जीरो आया ना, शेषफल जीरो आया ना। तो इसे हम ऐसे लिख सकते हैं पैंतीस बराबर सात गुणे पाँच, बोलो लिख सकते हैं कि नहीं? यहाँ पर प्लस जीरो लिखना जरूरी नहीं है, प्लस जीरो लिखना जरूरी नहीं है। तो अगर हम गुणनखंड प्रमेय पढ़ देंगे तो उसमें ये आर जो है हमेशा जीरो होगा, शेषफल हमेशा क्या होगा, जीरो होगा। तो हमें इस जीरो से कोई मतलब नहीं है, हमें इस शून्य से कोई मतलब नहीं है, हमें सिर्फ इतने से ही मतलब है। तो बच्चा अगर इतने से मतलब है तो ये आपका हो जाएगा जीरो, ठीक है। Are of x क्या हो जाएगा बेटा, ये जीरो हो जाएगा। आप लोग क्लास को लाइक करो भाई, मैं देख पा रहा हूँ ऐसे मज़ा नहीं आ रही है, जान लो, फिर मैं पढ़ाऊँगा नहीं। हाँ, क्लास को आप सभी बच्चे लाइक करो, बिना देर करे, बिना कुछ कहे, ऐसे अच्छा नहीं लग रहा है। चलो लाइक और शेयर तुरंत, अपने दोस्तों को शेयर कर दो सभी तुरंत भाई, देर ना करो बाबू। हाँ ऐसे मज़ा नहीं आ रही, बिल्कुल एकदम दिल से निकलने वाली बातें बोल रहा हूँ। चलो फटाफट कर दो। तो जब ये जीरो हो जाएगा तो आपका ये ख़त्म हो जाएगा, इससे कोई मतलब है नहीं। तो आपका क्या बनेगा, ये आपका मेन फार्मूला बन रहा है, ये आपका गुणनखंड प्रमेय यही है, फैक्टर थ्योरम। लेकिन इसको ऐसे अप्लाई नहीं करना है, इसको ऐसे अप्लाई नहीं करना। जैसे देखो दाल भात खाए हो कि नहीं? हाँ खाए हो ना सभी, दाल रोटी खाए हो? हाँ मतलब मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, उसको बनाते हैं, दाल बना लेते हैं, उसको फ्राई व्राई करते हैं, थोड़ा तड़का पड़का लगाते हैं, अच्छा बनता है ना। वैसे ही इसको थोड़ा सा अभी और मेंटेनेंस करना है। कैसे, इसका स्क्रीनशॉट ले लो, स्क्रीनशॉट ले लो, मैं सामने से हट गया हूँ, हो गया। चलो तो अब इसको मिटाते हैं। अब जब हम क्वेश्चन करने लगेंगे तब आपको एकदम दिमाग में समझ में आ जाएगा, जब तक क्वेश्चन ना करोगे ना समझ में आएगा, ठीक है। मीरा वर्मा जी कुछ समझ में आ रहा है? मीरा वर्मा, अखिलेश, सोनाली तुम तो केवल बात करने में लगी हो, और आदित्य शर्मा बेटा तुम्हारे तो भगवान ही मालिक हैं। हाँ पढ़ लो, पढ़ लो, अभी पढ़ने का टाइम है, ऐसा नहीं कि कोई नहीं देख रहा है तुम्हारा ये गपशप मैं सब देख रहा हूँ, जो तुम कर रहे हो सब देख रहा हूँ। अभी तुम्हारा भैया बनाते हैं, रुको रुको रुको, एक से एक नालायक हैं। देखो ये पढ़ने आए हैं, पता नहीं लड़के हैं कि लड़की हैं क्या है, लेकिन इनको पढ़ाई से कोई मतलब ही नहीं है। ब्लॉक करो भाई इन लोगों को, ब्लॉक करो, जो नहीं पढ़ने वाले इन्हें ब्लॉक करो। अब एक एग्जाम्पल देखो, एग्जाम्पल देखो, सिद्ध कीजिए या फिर प्रूव्ड कीजिए x minus one is a factor of, is a factor of x square plus x minus two. सिद्ध कीजिए x माइनस एक x square plus x minus दो का एक गुणनखंड है। देखो अब क्लियर हो जाएगा, देखो बेटा अब क्लियर हो जाएगा। अब क्या जूम कर रहा है, चल सही हो, हाँ सही हो गया, ठीक है। क्या करना है, सिद्ध करना है कि x माइनस वन दिए गए बहुपद x square plus x minus दो का एक गुणनखंड है। मतलब प्रूव कीजिए x minus one is a factor of polynomial x square plus x minus two. चलिए देखिए इसमें हम लोग फैक्टर थ्योरम अप्लाई करेंगे, कैसे करते हैं वो देखो ध्यान से। चलो समझो यहाँ से बच्चा, जैसे जैसे आप रिमाइंडर थ्योरम कर रहे हो, रिमाइंडर थ्योरम जैसे करो बेटा एकदम वैसे होगा, सेम टू सेम वैसे ही होगा, ठीक है। Tanu Hazare ji good evening, Sandeep good evening बच्चा, गुड इवनिंग बेटा, Sachin ji good evening, Ankit Verma, Ankit Verma exercise 2.4, exercise 2.4 question number second. चलो अभी सेकंड शुरू नहीं कर रहा हूँ, अभी मैं उसका केवल ट्रायल करवा रहा हूँ। देखो बच्चा, अभी तक आप लोगों ने क्या पढ़ा है, अभी तक आप लोगों ने पढ़ा था जब गुणनखंड प्रमेय में कि जो गुणनखंड है उससे शून्यक निकाल लेंगे, हाँ शून्यक निकाल करके वो मान रख देते हैं। अगर ये शून्य हो जाता है तो इसका गुणनखंड है, अन्यथा नहीं है। जैसे एक छोटा सा एग्जांपल देख लो बेटा, अगर मैं बोलूं कि संख्या बारह, संख्या बारह है तो क्या तीन इसका गुणनखंड है या नहीं है? सभी बच्चे बताओ, संख्या बारह का जो गुणनखंड है वो तीन है या नहीं है? यस या नो बोलो। इंडियन गेमर बच्चा आ रहा समझ में? मनोज सिंह, चेतन यादव, संख्या बारह का गुणनखंड तीन है, कैसे जानेंगे? देखो बेटा इसको भाग करेंगे, इसको भाग करेंगे, तीन चौक बारह, ये घटाने पर शून्य आ गया ना, यानी शेषफल जीरो आ गया, मतलब क्या है ये इसका गुणनखंड है। लेकिन एक सेकंड के लिए सोचो कि अगर मैं तुमसे बोलता कि बेटा ये बताओ कल्लू लाल, ये फलाने जो है ना चचा, इनका गुणनखंड सात है क्या? बोलो है कि नहीं? ममता समझ में आ रहा है, कुणाल यादव आ रहा कुछ समझ में, हिमांशु, प्रतिमा विश्वकर्मा, मुकेश, एके तुम्हें भी समझ में आ रहा है? तो देखो सात से जब भाग करोगे चचा को तो ये संतुष्ट नहीं होने वाले हैं, नहीं, सात दूना चौदह ज़्यादा हो जाएगा, सात इक्कम सात घटाने पाँच आएगा। देखो एक लेके बैठा है, इनके हजम नहीं होता है ना। तो यहाँ से क्या क्लियर होता है, यहाँ से ये क्लियर हो रहा है कि अगर तीन से भाग करने पे जीरो आ गया शेषफल, मतलब क्या है, तीन इसका गुणनखंड है बारह का। सात से भाग करने पर बारह जीरो नहीं आया, इसलिए इसका गुणनखंड नहीं है। तो बस वही प्रक्रिया यहाँ भी हमें करना है, ठीक है, समझ में आ रहा है ना? चलो।
चलो यहाँ पे समझो अब, अब तुम समझो बेटा, समझो। अब इसमें हम जो दिया गया हमारा फैक्टर है इसको क्या करते हैं, शून्य के बराबर करते हैं। यहाँ से यक्स का मान निकालते हैं। अब यही मान ला करके इसमें रखेंगे, इसको मान लेते हैं, ठीक है। माना पी ऑफ एक्स बराबर ये जो भी आपका दिया है पॉलिनोमियल उसको पी ऑफ एक्स के बराबर मान लोगे बच्चा, बस। अब यक्स का मान वन रखना है, यहाँ से आया है, रख लो। अगर जीरो हो जाएगा तो है, नहीं होगा तो नहीं है। नीचे दिख रहा है। अब इसके बाद देखो यहाँ पे नहीं जगह है यहाँ पर, तो मैं यहाँ कर दूंगा। ये वन का स्क्वायर वन ही हो जाएगा बेटा, और ये वन का वन ही रहेगा, माइनस का टू, ये प्लस प्लस सब जुड़ जाएंगे तो दो माइनस दो बराबर क्या आएंगे, जीरो। कितना आ गया, जीरो। अब क्या कह सकते हो, अब तुम कह सकते हो ये जीरो आ रहा है ना, अब नीचे लिख सकते हो, यहाँ पे नीचे लिख लो, क्योंकि शेषफल, शेषफल शून्य आ रहा, क्योंकि शेषफल शून्य आ रहा है, अतः x माइनस वन, अतः x माइनस वन बहुपद x square plus x minus two का एक गुणनखंड है। लिख लो, चूंकि शेषफल शून्य आ रहा है, अतः x माइनस वन बहुपद x square plus x minus two का एक गुणनखंड है। आदित्य शर्मा समझ में आ रहा है? हम्म, समझ में आ रहा बेटा कि नहीं समझ में आ रहा है? हल्ला बोल यारो। टू का स्क्वायर क्या है, ये स्क्वायर कहाँ करना है गधे, केवल वन का स्क्वायर करना है भाई यहाँ पे भाई, ये वन का करना है, ये सब नहीं करना था। नीरज कुमार समझ में आ रहा कुछ? चलो बेटा, तो ये हो गया आपका फर्स्ट। देखो अगर सिस्टम से समझ के चलोगे तो बेहतर होगा, नहीं समझोगे तो फिर कुछ नहीं होगा। अब बुक वाला क्वेश्चन पे आ जाओ, किताब खोल लो, पेज नंबर अड़तालीस का हो गया परमीय जो था, एक्सरसाइज 2.4 क्वेश्चन नंबर सेकंड पे आ जाओ। एक्सरसाइज 2.4 क्वेश्चन नंबर सेकंड, इसमें से कौन कौन किताब नहीं लिया बताओ? एक गधे किताब लिया कि नहीं? हाँ, किसको बोल रहा हूँ पता है मुझे, मालूम है, जो नहीं लिया है। देखो मेरी बात को बुरा नहीं मानना, हाँ गधे तो मैं मजाक में बोलता हूँ, जो नहीं पढ़ता वो गधा है ना। तो भैया गधा ना बनो, किताब लेके आओ। हाँ समझ रहे हो ना, किताब लेके आओ तभी पढ़ पाओगे, ऐसे नहीं पढ़ पाओगे। चलो किताब खोलते हैं, question number second, question number second क्या कह रहा है? फर्स्ट क्वेश्चन तो तुम लोग करे लिए हो। हम्म, <coughs> देख रहे हो क्या हो रहा है, अब कुछ और होने वाला है। सेकेंड में कह रहा है गुणनखंड प्रमेय लागू करके बताइए कि निम्नलिखित स्थितियों में से प्रत्येक स्थिति में g of x p of x का एक गुणनखंड है या नहीं है। G of x p of x का एक गुणनखंड है या नहीं है, ये बताना है। चलो बेटा क्वेश्चन लिखो, पहला फर्स्ट पार्ट लिखो। यहाँ पर, यहाँ पर जी ऑफ एक्स और पी ऑफ एक्स दो दिए हैं, इनमें हमें गुणनखंड प्रमेय लागू करके दिखाना है। टू एक्स का क्यूब, ये लिखा है पी ऑफ एक्स बराबर टू एक्स का क्यूब और प्लस एक्स का square minus two x minus one, और जी ऑफ एक्स भी दिया है बचवा, जी ऑफ एक्स दिया बेटा एक्स प्लस वन, क्या दिया है एक्स प्लस वन, ये आपका दिया गया है, ठीक है। इसमें क्या करना है हमें, इसमें क्या करना है हमें, इसमें गुणनखंड प्रमेय को अप्लाई करना है, फैक्टर थ्योरम को अप्लाई करके बताना है कि क्या g of x is a factor of polynomial p of x, ये है कि नहीं है। भाई सीधी सी बात है, इन चर्चा को जीरो के बराबर कर लो, यहाँ से एक्स का मान निकाल लो, मान ला के इसमें ठूस दो बस। अगर जीरो आ गए तो है, नहीं आ गए तो नहीं है। समझ रहे हो ना? जैसे तुम पढ़ाई करे हो तो पास हो गए, यानी पास हो गए तुम पढ़े थे, फेल हो गए तुम नहीं पढ़े थे, लोग यही तो समझते हैं ना। चलो देखो सुभाष यादव बेटा पढ़ लो, पढ़ लो, नहीं तुमको तो हम यहाँ से उठा के फेंक देंगे, बाहर निकल जाओगे। हाँ पढ़ लो, पढ़ लो। चलो अब क्या करेंगे, <clears throat> ये हो गया, ठीक है, सीधी सी बात है, कुछ नहीं करना ज़्यादा। ऊपर लिखो, एक लाइन लिख लो, पहला क्वेश्चन है। मैं, मैं इधर उधर होता हूँ तो ये जूम कर लेता है। लिखो यदि, एक लाइन यहाँ पर लिख लो बेहतर रहेगा। लिखवाऊँ कि ना लिखवाऊँ? हम्म, दिया गया, माना माना पहले से गया है, हाँ सब माना गया। लिखो, आ, लिखो हल लिखो यहाँ पे, हल x प्लस वन का शून्यक माइनस वन है। देखो ये शून्यक कैसे निकालते हैं मैं बहुत पहले बताया हूँ, ये भी तरीका है, आप कर लोगे, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है बेटा। शून्यक कैसे निकालते हैं इधर साइड में देख लो, यक्स प्लस वन को जीरो के बराबर करते हैं तो यक्स का मान माइनस वन आएगा, और यही क्या है इसका शून्यक है। सीबीएसई बोर्ड वाला बच्चा समझेगा जीरो है, जीरो ऑफ पॉलिनोमियल, ठीक है, इंग्लिश में उसको ऐसे ही बोलते हैं।
देखो आगे समझो, ये जीरो है ना, तो अब तुम क्या करोगे बच्चा, अब इसी में ला करके सब रख दोगे, बस फटाफट ला के इसी में रख दो, ठीक है। तो पी ऑफ एक्स इक्वल, देखो दिया है ना दो एक्स का स्क्वायर, दो एक्स का स्क्वायर प्लस एक्स का स्क्वायर, भाई का है को लीप पोत रहा है, ये दिया है ना, इसमें यक्स का मान हर जगह क्या रखोगे, वन रखोगे, जो उसमें आया है माइनस वन, तो ये रख दो हर जगह माइनस वन रख दो। चलो ये हो जाएगा दो, और ये हो जाएगा वन, और ये हो जाएगा माइनस माइनस प्लस, और ये हो जाएगा वन। तो बच्चा ये बताओ जीरो आएगा कि नहीं आएगा? हाँ ये जीरो आएगा कि ना आएगा? मुझे तो नहीं लग रहा आएगा यार, दो दो चार एक पाँच, क्यों भाई कहाँ से मिस्टेक मार रहा है ये? क्वेश्चन तो सही है ना, टू एक्स का स्क्वायर है प्लस एक्स का ये क्यूब है, ठीक है, स्क्वायर है, माइनस टू एक्स है, माइनस वन है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, मुझे तो नहीं लग रहा है होगा। टू गुंडे क्यूब है, हाँ हाँ ये क्यूब है या कुछ भी है यहाँ पे कोई मतलब नहीं है, वन है ना वो, हाँ हाँ ठीक है, ये क्यूब है, हाँ ठीक है बेटा, ओके ओके, ये क्यूब है, तो ये क्यूब है तो ये माइनस में हो जाएगा चाचा, ये माइनस हो जाएंगे, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, नो प्रॉब्लम। तो हाँ ये माइनस हो जाएंगे तो ये प्लस माइनस सब खत्म हो जाएंगे, जीरो आएगा, क्या आएंगे, जीरो आएगा। तो बस हो गया, हो गया, हो गया बाबू, हो गया राजा, हो गया, हो गया। अब क्या लिखोगे, अब क्या लिखोगे तुम, नीचे लिखो, ये जीरो आ गया ना, चूंकि शेषफल जीरो आ रहा है, नीचे लिखो चूंकि शेषफल जीरो आ रहा है, अतः x plus one, x plus one दिए गए बहुपद, दिए गए बहुपद टू एक्स क्यूब, इसको लिखना है two x cube plus x का square minus two x minus one का एक गुणनखंड है। जो बोल रहा हूँ उसको लिख लेना बच्चा, अगर अच्छे से पढ़ना है तो, नहीं लिखोगे तो मज़ा नहीं आएगी, फिर क्वेश्चन उतना अच्छा नहीं माना जाएगा, समझ रहे हो ना भाई। सब कुछ तो कर लिए हो तुम, जैसे मैं एक एग्जांपल बताता हूँ ना, जैसे तुम दाल चावल बना लिए हो, तुमको खाना है ये है, हाँ दाल पकाए हो, सब कुछ कर रहे हो, थोड़ा फ्राई कर लो और मस्त लगेगा, तो बस वैसे इसमें है, क्वेश्चन तो तुम हल ही कर रहे हो, हाँ काम तो कर रहे हो, मेहनत कर रहे हो, नीचे एक लाइन लिख लो, थोड़ा दाल फ्राई की तरह काम करेगा, नीचे लिख लेना चूंकि शेषफल जीरो आ रहा है, अतः x plus one, x plus one दिए गए बहुपद, ये बहुपद लिख लेना पूरा, का एक गुणनखंड है, बस हो गया। चलो यूके गेमर, गेमर तुमको मैं क्या कहूँ, हाँ बेटा पढ़ लो, पढ़ लो भाई, नहीं ब्लॉक करो इनको यार।
हाँ ब्लॉक करो, ब्लॉक करो, चलो चलो चलो, स्क्रीनशॉट हो गया। चलो अगला सेकेंड क्वेश्चन पे चलता हूँ। अच्छा एक बात बताओ, इसमें से कितने बच्चे किताब लिए हैं? क्या आपके पास NCERT बुक है बेटा? हाँ NCERT बुक है आपके पास? देखो बुक है तो बुक से खुद मेहनत करो घर पे, ऐसे मज़ा नहीं आ रही। हाँ लड़का लोग को पढ़ना नहीं है, इसको फेल होना है लड़का लोग को, इसको पढ़ना कहाँ है, इसको पढ़ना में मज़ा कहाँ आता है। देखो बेटा सेकंड पार्ट देखो इसका, सेकंड पार्ट क्या कहता है, पी ऑफ एक्स इक्वल, देखो P of x equal x का क्यूब प्लस तीन एक्स का स्क्वायर, यक्स का क्यूब प्लस तीन एक्स का क्या है ये स्क्वायर है, ओके ये स्क्वायर है प्लस, समझो समझो मेहनत से समझो दिल से, आ, और क्या है तीन एक्स प्लस वन, ठीक है ये है। आ, इसमें कह रहा है कि जी ऑफ एक्स जो है एक्स प्लस टू है, क्या है बेटा एक्स प्लस टू है, ये दिया है, ठीक है। कह रहा है क्या ये इसका गुणनखंड है या नहीं है, सभी बच्चे मुझे बताओ ये इसका गुणनखंड है या नहीं है। हम्म जल्दी बोलो, बिल्कुल भी देर ना करो, ऐसे मज़ा नहीं आ रही यार, बिल्कुल भी मज़ा नहीं आ रही। चल बताओ बताओ जल्दी बताओ, क्या x प्लस टू इस पूरे बहुपद का गुणनखंड है? गुणनखंड प्रमेय लगा के बताना है। प्रतीक टेक्निकल बेटा तुम मेरी नज़र में हो मिस्टर प्रतीक, तुम्हारे जैसे नालायक लौंडे मैंने नहीं देखे आज तक, आज तुम दिख कर आए हो मुझे। चलो यहाँ पे देखो, आ, अब यहाँ पे क्या लिखोगे, जो मैंने पहले लाइन में लिखा था वैसे ही कुछ लिखना है, लिख लो हाल यहाँ पे लिख लो, x प्लस टू का शून्य माइनस टू है। अब शून्य माइनस टू कैसे है वो तो तुम्हें पता है, मैं बहुत बार बताया हूँ, तुम कर भी लोगे, हाँ कर लोगे ना बच्चा। देखो यहाँ पे समझो, अब क्या करेंगे हम, पी ऑफ यक्स जो भी दिया है इसी में ला करके सारा मान रख देंगे, बस हो गया हमारा काम खत्म। आ, देखो यही तो दिया था, हाँ ठीक है ओके। तो पी ऑफ ये माइनस टू इक्वल ये माइनस टू का क्यूब, अगर ये जीरो हो जाएगा तो सही है, जीरो नहीं होगा तो नहीं सही है, बस हो गया।
दो दूना चार दूना आठ, माइनस आएगा, और ये दो दूना चार, चार तिहाई बारह, और ये तीन दूना छः और प्लस वन। देखो बेटा माइनस माइनस जुड़ेगा तो माइनस माइनस जुड़ेगा तो आठ छः कितना हो जाएगा, चौदह, कितना हो जाएगा, फोर्टीन हो जाएगा। हाँ माइनस कितना हो जाएगा, फोर्टीन। आठ और छः कहाँ गया ये, और ये बारह एक हो जाएगा तेरह। क्यों भैया ये तो नहीं है लग रहा है, माइनस वन आ रहा है ना, शेषफल तो जीरो आ ही नहीं रहा है। हाँ शेषफल तो जीरो नहीं आ रहा बच्चा, देखो तो क्या कह रहा है ये 2.4 का क्वेश्चन नंबर सेकेंड का सेकेंड पार्ट। देखो ये नहीं होगा, आप लोग उत्तरमाला भी मिला लो साथ साथ में, उत्तरमाला बहुत बच्चे मिलाते हैं यूपी बोर्ड वाले हमारे, नहीं तो उनको चैन नहीं आता है। हाँ सेकेंड थर्ड और फोर नहीं है, ठीक है कोई दिक्कत नहीं है। अखिलेश कुमारी समझ में आ रहा है? हम्म Priyanka Singh, Swati, Jaiprakash Patel, M L S Lucky, Ravishankar, Heena, Ruby. हम्म हमने कुछ गलत नहीं किया, तुम लोग नालायक हो एकदम, गधे हो एकदम, सच्ची बता रहा हूँ। हम्म मतलब मैंने पूरा हल भी करा फिर कह रहा है कुछ गलत कर दिया। भाई गलत क्या कर दिया मैंने? हाँ पूरा तो हल करा हूँ। चलो हो गया, कोई दिक्कत नहीं है, नीचे हो गया कंप्लीट। अब नीचे लिखो, नीचे लिखो, क्योंकि शेषफल जीरो नहीं आ रहा है, क्योंकि शेषफल शून्य नहीं आ रहा है, अतः अतः यक्स प्लस टू, अतः एक्स प्लस टू दिए गए बहुपद, दिए गए बहुपद, ये बहुपद लिख लेना पूरा, का एक गुणनखंड नहीं है, एक गुणनखंड नहीं है, ठीक है, ओके गुड। निभा यादव समझ में आ रहा है? हम्म आ रहा समझ में? मॉनिस्टर गेमिंग आ रहा बेटा तुम्हें भी? हाँ रमेश गुर्जर, ठीक है चलो, तो ये हो गया बेटा आपका सेकंड पार्ट भी हो गया। अब मुझे एक बात बताओ, इसमें का थर्ड पार्ट कौन-कौन कर लेगा? देखते हैं कौन-कौन हमारे बहादुर शेर हैं और कौन-कौन लोमड़ी हैं। लोमड़िया तो ये सब हैं जो चैटिंग वैटिंग कर रही हैं चुप्पे चुप्पे, हम्म? नेप जेप लगाई हैं, वही रोमड़ी है। जो बहादुर शेर है ना वो पढ़ रहे हैं, सिर्फ पढ़ रहे हैं, वो चिट्टिक पिट्टिक नहीं कर रहे हैं। थर्ड पार्ट देखो, थर्ड पार्ट देखो बेटा क्या कहता है, पी ऑफ एक्स इक्वल यक्स का क्यूब माइनस फोर एक्स का स्क्वायर और प्लस यक्स प्लस सिक्स ये दिया है। इसका जो जी ऑफ एक्स यानी जो फैक्टर कह रहा है वो एक्स माइनस तीन है। क्या है? एक्स माइनस तीन है। तो ये बताओ बच्चा, क्या ये इसका गुणनखंड है या नहीं है? सभी बच्चे बताओ। 2.4 का क्वेश्चन नंबर सेकंड का पार्ट नंबर थर्ड है। दूसरा नहीं था, तीसरा हाँ। राकेश सिंह कर लोगे? कन्हैया कुमार क्वेश्चन नंबर तीसरा का गुणनफल जिला आएगा, जिला नहीं आएगा नालायक, जीरो आएगा। ठीक है, बहुत अच्छे, वेरी गुड, कम से कम कोशिश तो किया। अरे ये खच्चरों को तो देखो जो चैटिंग करने में लगे हैं। हम्म अच्छा एक बात बताओ भाई साहब, मैं पढ़ा तो अच्छे से रहा हूँ ना, हाँ पूरा दिल से पढ़ा रहा हूँ, रुमाल निचोड़ निचोड़ के मिटा रहा हूँ, और तुम क्लास को लाइक क्या नहीं कर रहे हो? हाँ बच्चा क्लास को लाइक करो ना यार तुरंत, ऐसे मज़ा नहीं आ रही यार। ठीक है, बिल्कुल भी मज़ा नहीं आ रही, जान लो मेरा आत्मा नहीं कह रही कि मैं पढ़ाऊँ आगे। तुरंत लाइक करो सभी, दो मिनट का टाइम दे रहा हूँ, चलो हर एक बच्चा लाइक करेगा क्लास को तुरंत, देर नहीं करना है, बिल्कुल तुरंत करो। चलो चलो तुरंत करो। देखो आपकी भी थोड़ी सी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, आप भी अपना रिस्पॉन्सिबिलिटी मतलब जिम्मेदारी समझो। हम पढ़ाएंगे, फ्री पढ़ाएंगे, आपको हज़ार दो चार हज़ार पेमेंट नहीं करना है। लेकिन फ्री का मतलब ये थोड़ी कि तुम एकदम फ्री हो जाओ, ना क्लास को शेयर करो, ना लाइक करो, कुछ ना करो, ऐसे नहीं मज़ा आता ना यार। अपने दोस्तों में शेयर कर देना चाहिए, व्हाट्सएप ग्रुप बनाए होगे चार छठी, गेम वोम का जो भी कोई भी ग्रुप हो सब में भेज दो। आखिर उसमें जुड़ी तो किसी की आत्मा ही होगी ना, पढ़ लेगा, पढ़ेगा तो अच्छा होगा, देश बदलेगा, समाज बदलेगा, तो तुम्हारा भी दुकान चलेगी। हाँ चलो जल्दी करो, सभी लाइक करो जितने जुड़े हैं तुरंत, देर ना करो, फटाफट सौ के ऊपर लाइक हो जाना चाहिए तुरंत। यूके गेमर बेटर तुम पाँच मिनट आराम कर लो, पाँच मिनट आराम कर लो तुम अब। हम्म? मुझे पता है कौन कौन नहीं करा है, अभी इसमें से जो नहीं करा ना मुझे सब मालूम है, सब मालूम है कौन नहीं करा है। जल्दी करो, देर ना करो। देखो यार लाइक करना, डिसलाइक नहीं करना, ऊपर जो अंगूठा का निशान है उसको दबाना है, ऐसे नीचे वाला नहीं दबाना है, ऊपर वाला दबाना है। अगर पढ़ना चाहते हो तब, बाकी तुम कुछ भी करो मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। हाँ चलो।
हाँ, तीसरा क्वेश्चन क्या कह रहा है? अभी हो गए, कर दिए, चलो थर्ड क्वेश्चन पे चलते हैं बेटा। देखो थर्ड क्वेश्चन क्या कह रहा है यहाँ पे समझो। थर्ड क्वेश्चन कह रहा है कि के का मान ज्ञात कीजिए, निम्नलिखित स्थितियों में से प्रत्येक स्थिति में x minus one P of x का एक गुणनखंड हो। क्वेश्चन थोड़ा घुमा रहा बेटा, दिमाग दिमाग थोड़ा सनका रहा ये क्वेश्चन देखो समझो, क्वेश्चन समझो सभी। क्वेश्चन नंबर थर्ड, ये कहाँ से मिल गए मुसीबत, हट। थर्ड देखो, देखो बेटा क्वेश्चन एक बार मैं फिर से पढ़ दूंगा, किताब तो तुम लिए हो ना, मैं हेडलाइन नहीं लिखूंगा बड़ी वाली। इसमें जो पी ऑफ यक्स दिया है बाबू वो कुछ ऐसा है, यक्स का square plus x plus k, ये आपका दिया है। इसमें क्वेश्चन में कह रहा था ऊपर कि प्रत्येक स्थिति में x माइनस वन जो है इसका गुणनखंड है। क्या है? X minus one is a factor of this equation. Okay, समझ रहे हो ना? सचिन चौधरी को एकदम से ब्लॉक कर दो, इनके जैसे नालायकों की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, इनको लात मार के भगाओ यहाँ से तुरंत। हम्म, इनके लिए यही लैंग्वेज ठीक है। ऐसे लोगों को क्या करोगे तुम, सुधार नहीं सकते हो। चलो देखो समझो, तो ये क्या है, एक बहुपद है, ये इसका एक गुणनखंड है, ये कह रहा है इसको सिद्ध करो। क्वेश्चन एक बार फिर से पढ़ देता हूँ, जो बच्चे NCERT बुक लिए हैं वो देख लें। क्वेश्चन कह रहा है के का मान ज्ञात कीजिए जबकि निम्नलिखित स्थितियों में से प्रत्येक स्थिति में, निम्नलिखित स्थितियों में से प्रत्येक स्थिति में x minus one, x minus one P of x का एक गुणनखंड हो, पी ऑफ यक्स का एक गुणनखंड हो। तो बेटा जो पी ऑफ यक्स दिया है वो यही है, यानी हमें क्या करना है, इसको इसका गुणनखंड मान करके के का मान निकालना है। भाई सीधी सी बात है, लिखो, चलो लिखो, गुणनखंड है ना, तो हल लिखो, यहाँ पे लिखो, यदि x minus one P of x का एक गुणनखंड है, एक गुणनखंड है तो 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 क्या x इक्वल वन रखने पर, x इक्वल वन रखने पर क्या आएगा, फाइनल में शेषफल जीरो आएगा, है ना, रखने पर शून्य आएगा।
ये इसकी कंडीशन है, इसको लिख लेना अच्छा लगेगा। यदि x minus one is a factor of polynomial p of x, then when we put the value of x in this polynomial we find zero. देखो इंग्लिश थोड़ा थोड़ा बन रही ना, बनेगी, टेढ़ा मेढ़ा बोलो, कैसे भी बोलो बोलो। चलो तो चलो रख के देख लेते हैं। प्रियंका सिंह समझ में आ रहा कुछ? आकाश कुमार, विकास भिंड, निभा। चलो देखो तो यक्स का मान रख लो बेटा इसमें ला करके। चलो हल तो ऊपर लिख ही दिया हूँ, ठीक है। तो ये पी ऑफ यक्स मैं एक बार फिर से उतार लेता हूँ पूरे इज्जत के साथ, और जब हम इसमें ला के मान रखेंगे वन तो ये जीरो के बराबर हो जाएगा ऑटोमेटिक। तो पी ऑफ यक्स नहीं, माइनस वन रखना है ना, वन रखना, वन इक्वल क्या है ये वन, हर जगह जहाँ पे यक्स है वहाँ वन। और ये क्या है बच्चा, कह रहा है कि जब ये मान रखोगे तुम वन तो ये जीरो के बराबर हो जाएगा, तो हमें के का मान निकाल के दे देना फट से तुरंत। तो ठीक है, ये जीरो के बराबर हो जाएगा तो हम इसे आगे भी बराबर कर सकते हैं जीरो के, इधर भी। चलो ये वन हो गया, plus one plus k equal zero, चाहे इधर कर लो चाहे उधर, मतलब वही हुआ, ये जीरो के बराबर हो जाएगा। ये जुड़ जाएगा तो के का वैल्यू आ जाएगा माइनस दो। कितना आएगा? मनोज यादव सही है, राकेश सिंह ठीक है, मुकेश ए के आपका भी सही है, नहीं नहीं ठीक है, रूबी द्विवेदी, सोनाली, सोनाली कुमारी ठीक है। अब जो भी तुम्हारा नाम लेगा उसे हम ब्लॉक कर देंगे, ठीक है ठीक है ठीक है, ओके गुड, वेरी गुड। चलो बेटा, अब जो भी नाम लेके किसी भी लड़की का कमेंट करेगा मैं उसे परमानेंट ब्लॉक कर दूंगा, मैं खुद करूंगा, अब किसी से नहीं करवाऊंगा। जो भी किसी का नाम लेकर के परेशान कर रहा है उसे तुरंत ब्लॉक करो बे, अगर तुम लोग नहीं ब्लॉक करोगे तुम लोग को भगा दूंगा। इसको बोल रहा हूँ, तुम समझ रहे हो ना, जो इसकी ड्यूटी है वो। चलो ठीक है बच्चा, ठीक है, वेरी गुड। तो जो भी किसी भी लड़की का नाम लेके कमेंट करे तुम ब्लॉक करो। और एक काम और करो, जो भी गर्ल्स हैं वो लोग पढ़ाई पे सिर्फ ध्यान दें, फालतू इन लोग के चक्कर में ना पड़ो। इन लोग को ज़िंदगी में कुछ करना है नहीं, इनकी ज़िंदगी वैसे भी ख़त्म है। हाँ, तो इन लोग को यही करना है, इनको ना पढ़ना है ना किसी को पढ़ने देना है। तो तुम कमेंट के पीछे ना पड़ो। हाँ, कमेंट में कोई मतलब होने वाला है नहीं, इनको जो कर रहे हैं करने दो, इनके पीछे टाइम वेस्ट ना करो। चलो फालतू कमेंट नहीं करना, नहीं तो दो मिनट के अंदर बारी नहीं आएगी दोबारा, ठीक है, इसलिए फालतू कमेंट नहीं, दो मिनट में एक ही कमेंट आएगा। चलो ये हो गया। अब इसका सेकंड पार्ट पे आ जाओ बेटा।
सेकेंड पार्ट पे आ जाओ, सेकेंड पार्ट पे आ जाओ। यहाँ पे देखो क्या कह रहे हैं, सेकेंड पार्ट क्या है आ, भाई लिखो यार, क्वेश्चन तो बहुत सारा है, तुम लोग पढ़ना चाहता नहीं है एक को। हम्म, मैं इतना मेहनत कर रहा हूँ, मेरा मन कर रहा तुम लोग को लतिया लतिया मार के भगा दूँ सही में, जो कमेंट कर रहा है फालतू का। लिखो P of x equal two x का स्क्वायर। ऐसे ही लड़के होते हैं जो ऑफलाइन में आते हैं ना, उनको बहुत बल भय मारा जाता है, इसीलिए फिर वो जाते हैं अगले दिन गार्जियन को लेके आते हैं, गुरुजी हमें तो बिना मतलब धुन दिए, हम तो बहुत सुंदर लड़के हैं, बहुत सीधे साधे हैं। हाँ, क्लास में भी वही करते हैं, आके बातचीत करेंगे, खुसुर फुसुर करेंगे, हाँ तो हाथ पैर बटोर दिया जाता है, तो फिर घर वालों को बुला के लेके आते हैं कि भाई ये तो मार रहे हैं, ये तो दुश्मनी है हमारी इनसे। हाँ चलो ठीक है, सेकेंड इसका जो फैक्टर है वो कितना दिया है? देखो बेटा इसका जो फैक्टर दिया है, आ, हाँ यक्स माइनस वन सबका वही दिया है, अलग अलग नहीं है। ठीक है, बहुत अच्छे। देखो कोई फालतू कमेंट नहीं करे, क्योंकि दो मिनट के अंदर तुम कमेंट दोबारा नहीं कर पाओगे, इसलिए फालतू नहीं करना। मतलब की बात पूछोगे हमसे, हम बताएंगे, इसलिए फालतू कुछ मत लिखो, क्योंकि तुम एक बार लिख दिए तो दो मिनट के अंदर दोबारा नहीं कर पाओगे, फिर दो मिनट में एक ही बात कह सकते हो। चलो तो बेटा इसमें कह रहा है कि यक्स माइनस वन इसका क्या है, एक गुणनखंड है, तो हमें के का मान निकालना है। भाई जो अभी अभी मैंने लिखा था तुम उसी को फिर से लिखोगे। हम्म, जो अभी अभी मैंने लिखा था, क्या लिखा था नीचे लिख लो, मैं लिखूंगा नहीं। यदि x माइनस वन, यदि x माइनस वन दिए गए बहुपद, दिए गए बहुपद two x square plus k x plus under root two का एक गुणनखंड है, एक गुणनखंड है, तो x इक्वल वन रखने पर जीरो होगा, x इक्वल वन रखने पर जीरो होगा। इतना लिखने के बाद क्या करोगे बेटा, इतना लिखने के बाद फटाफट इसमें लाके मान रख लोगे। अब मैं लिखूंगा नहीं क्योंकि मैं एक बार लिख के बता दिया हूँ, जैसे पहले मैं बताया हूँ ऐसे तुम सब में कर लोगे। तो बेटा यहाँ पे वन रखोगे, हर जगह वन रखोगे।
ये के इंटू वन, ये अंडर रूट टू। मैं इसमें प्लस है भैया, ये चिन्ह भी लगाओ ना, ये ये, ठीक है। तो फाइनल में क्या होगा, जब इसको मान हम रख देंगे तो ये जीरो के बराबर आ जाएगा। क्यों हो जाएगा? क्योंकि हमने शेषफल प्रमेय में यही पढ़ा है, पढ़े हो ना, शेषफल प्रमेय में पढ़े हो, भागफल प्रमेय में, सॉरी गुणनखंड प्रमेय में भी पढ़े हो, बाकी बचपन में वैसे भी पढ़ते आए हो ना। तो जब ये मान रखोगे बेटा तो ये क्या हो जाएगा, जीरो के बराबर हो जाएगा। हाँ, ये जीरो हो जाएगा। फाइनल में तुम जब के का वैल्यू निकालोगे तो इसे ऐसे भी कर सकते हो, एक उत्तर ये भी हो सकता है, एक उत्तर तुम ये भी लिख सकते हो, अगर इसमें माइनस वन से क्या करो, आ, भाई सब माइनस हो जाएगा का, इसमें कोई प्लस का चिन्ह नहीं था कहीं, आ, नहीं था, ठीक है। इसका एक उत्तर ये भी हो सकता है, अगर तुम माइनस वन इसमें से कॉमन ले लो, हाँ तो माइनस वन अगर तुम कॉमन ले लो तो ये दो प्लस अंडर रूट दो भी हो सकता है। तो इसमें से दोनों हो सकता है। देखो आंसर आंसर में क्या दिया है, के का मान ही निकालना है ना, ठीक है, ओके। अनिमेश तुम्हें काहे को दर्द हो रहा बेटा, हाँ पढ़ लो, चलो इसका स्क्रीनशॉट ले लो, स्क्रीनशॉट ले लो इसका, फटाफट स्क्रीनशॉट ले लो, हो गया, ठीक है। तो तुम इसको भी कर सकते हो, इसको भी कर सकते हो, ये तो मैंने अलग से बनाया एक्स्ट्रा, बाकी ऊपर वाला ही छोड़ देना, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, ऊपर वाला ही छोड़ देना सबसे आसान रहेगा, फालतू काम नहीं करना पड़ेगा। कॉमन का मतलब क्या होता है बेटा, बेसिक वाला पढ़ो उसके लिए, बेसिक पढ़ोगे तब पता चलेगा तुम्हें, बेसिक पढ़ोगे नहीं कभी, तुम कभी पढ़ते ही नहीं, बेसिक की बात छोड़ो। जो बच्चे कमेंट नहीं कर पा रहे हैं, तड़फड़ा रहे हैं ना, वो चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लें बेटा, क्योंकि तुम सब्सक्राइब किए बिना कमेंट नहीं कर पाओगे। जल्दी कर लो तुरंत। जो बच्चा कमेंट नहीं कर पा रहा वो चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर ले भाई। हम्म, देखो रात का सात बजे वाला जो टाइम है इसमें बावन परसेंट लोगों ने कहा है कि वो नहीं देख पाते हैं। स्क्रीनशॉट ले लो, हो गया, मैं हटता हूँ सामने से। नीचे वाला इसको मिटा दो, आ, आपके बुकों में यहाँ तक नहीं करेंगे कोई, यहीं तक छोड़ देंगे, यहीं तक हो गया, ठीक है। चलो आठ बज गया का, तो क्लास को बंद कर दिया जाए या पढ़ाया जाए, क्या कह रहे हो? आठ तो बज गया, हाँ बंद करा जाए पढ़ाया जाए अभी, और पढ़ोगे? हम्म, सोनाली सभी बॉयज को क्यों बोला बताओ? हिमांशु बेटा इसीलिए तो पाँच पाँच मिनट का होल्ड कराऊँ ना तुम्हें, हम्म इसीलिए कराऊँ, दूसरे लिए थोड़े।
सभी स्क्रीनशॉट ले लिए, आगे बढ़ें। नाव्या गुप्ता, और पढ़ाया जाए अभी, और पढ़ाया जाए ना, वन मोर। चलो तो बेटा थर्ड के जो तीन पार्ट थे, नहीं दो पार्ट अभी हुए ना, इसमें दो पार्ट अभी और हैं। अब इनको तुम खुद से करोगे, मैं नहीं बताऊंगा। तुम लोग कुछ कर नहीं रहे हो अपने से, मैं बेवकूफ़ थोड़ी हूँ, एक एक क्वेश्चन करवा दूँ, सब छपवा दूँ, तुम कुछ ना करो। हाँ, आठ बजे कुछ था क्या? नौ बजे है ना, बहुत ज़्यादा देर पढ़ाना भी कोई मतलब नहीं है। तो बेटा देखो होमवर्क है आज के लिए, आज के लिए होमवर्क है। होमवर्क देखो लिख लो, मैं बता रहा हूँ, तरीका समझो। तुम सभी होमवर्क लिखो पहले। होमवर्क क्या है? Exercise 2.4, question number first, second और थर्ड, ऑल पार्ट, इसको करोगे, सभी हल करोगे। मैं होमवर्क एक दिन चेक करूंगा सप्ताह में, मंगवाऊंगा, व्हाट्सएप नंबर दूंगा अलग से अपना पर्सनल नंबर, ठीक है। ये होमवर्क एक के दिन में नहीं चेक करूंगा, आज दे रहा हूं तो मैं कल नहीं करूंगा। मैं हर दिन होमवर्क दूंगा, सैटरडे या संडे में किसी दिन टाइम निकालूंगा, उस दिन मैं आपको लाइव में नंबर दूंगा अपना अलग से, उसमें चेक करूंगा एक एक बच्चा का, जो होमवर्क नहीं करेगा उसे क्लास में बिल्कुल एंट्री नहीं मिलेगी, ब्लॉक कर दिया जाएगा, ठीक है। तो ये होमवर्क करना बेटा, जिससे कि अच्छे से आए समझ में और आगे बढ़ पाओ, ठीक है, समझ रहे हो ना। तो आज का जो सेशन है वो यहीं पे एंड करते हैं। सभी जितने भी हमारी स्टूडेंट की टीम है, सभी जल्दी से क्लास को लाइक कर दें, हाँ, देर ना करें बिल्कुल भी, और चैनल को सब्सक्राइब करके रखें जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा क्लासें उन्हें मिल सकें। यूट्यूब पे सब कुछ बिल्कुल फ्री होगा अगर आप क्लास को लाइक करेंगे डेली और शेयर करेंगे, ठीक है बच्चा। सब्सक्राइब एक ही दिन होता है बाबू, सब्सक्राइब रोज़ रोज़ नहीं होता है, लेकिन क्लास लाइक रोज़ होती है, शेयर भी रोज़ होती है, ठीक है। हम्म हाँ, तो क्लास बंद करने के पहले एक बात यहाँ पे सुन लो, आ, जो बच्चे पीछे की क्लास नहीं देख पाए हैं बेटा वो समझें यहाँ पे। आप सभी टेलीग्राम जानते हो, हाँ, स्पेलिंग देख लो, टेलीग्राम पे जाके PVRstudy का चैनल ज्वाइन कर लो, स्पेलिंग यहाँ समझ रहे हो ना। और जैसे ही ज्वाइन करोगे, आज तक की जितनी भी क्लास चली है इस Telegram channel पे तुम्हें सब मिल जाएगी सारी इकट्ठा।
सारी क्लास इकट्ठा मिल जाएगी बाबू, ठीक है। और अगर तुम ये नहीं जानते कि टेलीग्राम क्या है, कैसे ज्वाइन करें, कुछ नहीं जानते हो, यूट्यूब पे सर्च करना जानते हो ना, जहाँ तुम बोल के सर्च करते हो, वहाँ पे एक बार सर्च करना टेलीग्राम PVRstudy, ये दोनों वर्ड बोलना, या फिर PVRstudy टेलीग्राम, तुम्हें सबसे ऊपर दो वीडियो मिल जाएंगे। उन वीडियो में से जो सबसे ऊपर रहेगा उसको देख लेना, उस वीडियो में सब बताया गया है टेलीग्राम क्या है, कैसे ज्वाइन करते हैं, क्लास कैसे मिलती है, सब बताया गया है, ठीक है बेटा। तो इसको कर लेना। आ, फिर आज का सेशन यहीं पे बंद करेंगे। आप लोग ये बताओ कौन-कौन कहाँ से जुड़ा है, हम्म? कौन-कौन कहाँ से जुड़ा है? जैसे क्लास प्रयागराज उत्तर प्रदेश से होती है, तो आप लोग कहाँ से हैं? हाँ बोलो तो, क्लास प्रयागराज उत्तर प्रदेश से होती है, आप लोग कहाँ से हैं एक बार बताओ तो, थोड़ा दो मिनट देखता हूँ, बड़ा मज़ा आता है ना। हाँ, क्या सेवन पी एम क्लास का टाइम ठीक है? आप लोग क्या कहते हो? साइंस का क्लास सुबह सात बजे देखना ज़रूर सभी, ठीक है। साइंस का क्लास सुबह सात बजे ज़रूर देखना बेटा, ठीक है ना। विनोद म्यूजिक कह रहे हैं इतना मेहनत करते हैं, मैं आप आ, मैं प्रेयर करूंगा आपका परिवार अच्छा रहे, आप इसी तरह पढ़ाते रहें, अपने भविष्य में बड़े से बड़ा टीचर बनिए। विनोद जी दिल की गहराइयों से आपका शुक्रिया, आप ही लोगों के प्यार से तो हम यहाँ पे खड़े हैं, हुँ? बाकी कहाँ इस दुनिया में कौन किसका होता है। आ, तो भाई बिहार से जुड़े हुए हैं हमारे साथ बहुत सारे बिहारी हैं, जिनमें से लवकुश कुमार एक हैं, हाजीपुर से हैं बंटी, ये भी बिहार से ही हैं, सहारनपुर यूपी से आर एन तिवारी हैं, वहीं बी एल पी म्यूजिक राजस्थान के भीलवाड़ा ज़िले से हैं। देखो बेटा राज्य और ज़िला दोनों बताओगे तभी हम पढ़ेंगे कमेंट, नहीं तो नहीं पढ़ेंगे। राज्य और ज़िला दोनों बताओगे तभी पढ़ेंगे, सिर्फ अकेले नहीं। मधुपुरा से जितेंद्र जी जुड़े हुए हैं, प्रतापगढ़ यूपी से आदित्य दुवंशी हैं, वहीं रीसू तिवारी रीवा के मध्य प्रदेश से जुड़ी हैं और आगरा के उत्तर प्रदेश से आदित्य परिहार पढ़ रहे हैं। मनोज कुमार बक्सर बिहार से जुड़े हैं, ए के झूठ बोल रहे हैं, सिद्धार्थ अग्रवाल उत्तराखंड के आ, कोटवार से हैं, सिद्धार्थनगर से रोहित हैं और संकेत जी बिहार के भागलपुर से हैं, हीना साहू छत्तीसगढ़ से हैं, ललितपुर के आ, उत्तर प्रदेश ललितपुर से अंकुल प्रजापति हैं, नाब्या यूपी कानपुर से हैं, मीरा बाराबंकी उत्तर प्रदेश से हैं।
प्रतीक नालायक को अभी तक कोनो ब्लॉक नहीं करा, मैं कर देता हूँ इसे। चलो, गीता मौर्य यूपी आजमगढ़ से हैं और देव मालवीय भोपाल मध्य प्रदेश से हैं, जय महाकाल यूपी जौनपुर से हैं, अमित जी भाई नरेश ये भगवानपुर से हैं, पता नहीं कहाँ से हैं। कुणाल यादव उत्तर प्रदेश जौनपुर से हैं। देखो बेटा मैंने एक पोलिंग किया है, उसमें तुम लोग यस या नो बताओ। एक वोट करने के लिए स्क्रीन पे आया होगा ना, उसमें यस या नो बताओ क्वेश्चन पढ़ के। सोनाली औरैया यूपी से हैं, अभिषेक कुमार बिहार के छपरा जिले से हैं, M L S Lucky UP के मैनपुरी से हैं, उत्तर प्रदेश के संभल से सुनील यादव जी पढ़ रहे हैं, गोंडा से सोनू ड्यूड दुबे, सॉरी इनकी स्पेलिंग भी गलत है, मैं गलत पढ़ भी रहा हूँ बेटा, तुम्हारी स्पेलिंग गलत है, सही कर लो। हाँ। रवि यादव अंबेडकर नगर यूपी से हैं, पुष्कर पांडे बस्ती उत्तर प्रदेश से हैं, पुष्पलता यूपी आजमगढ़ से हैं और विनोद जी मिर्ज़ापुर से हैं, विकास भी मिर्ज़ापुर से हैं, पूजा जी यूपी के मऊ से हैं, स्वाति मिर्ज़ापुर उत्तर प्रदेश से जुड़ी हुई हैं, अंकित भी जुड़े हैं, भारत देश से ही हैं, कृष्णा जी आ, ये महाराष्ट्र से हैं, जिला इनका है पुणे, मुन्ना कुमार यूपी के आजमगढ़ से हैं, सोनू प्रजापति फैजाबाद मतलब कि अयोध्या उत्तर प्रदेश से हैं, हिमांशु भी कानपुर से हैं, नरेश राजस्थान से हैं और ठीक है सभी बच्चे जुड़े हैं, पूरे सब इंडिया वाले ही हैं। हाँ अभी केवल इंडिया वाले हैं, ठीक है, अच्छा है। तो पूरे भारत देश से बच्चे जुड़े हैं दूर दूर से, अच्छा लगता है थोड़ा सा। आप लोग थोड़ा और सपोर्ट करिए, क्लास को शेयर करिए। आपके जो स्कूल का ग्रुप बना है, आपकी जो बच्चों का गेमिंग का ग्रुप बनाए हो तुम लोग, मुझे पता है कितने खतरनाक हो। हर जगह क्लास को शेयर कर दिया करो बाबू, और रोज़ क्लास को लाइक किया करो। देखो अभी आप देख रहे हो भारत देश के सात आठ राज्य के बच्चे हैं, तो कोशिश ये होनी चाहिए कि आने वाले महीना दो महीना में पूरे ऑल इंडिया के बच्चे, थोड़ा सा रुकना। देखो यार इंटरनेट थोड़ा सा डिस्टर्ब हो जाता है तो आप लोग जाना नहीं, ठीक है। इंटरनेट थोड़ा डिस्टर्ब हुआ था, तो चलो ठीक है, आज का क्लास बंद करते हैं, टाइम भी हो गया है, ओवर हो गया है। आ, सब कुछ ठीक है बच्चे, फिर कोई दिक्कत नहीं है। बहुत बहुत थैंक यू आप सभी को, दिल से धन्यवाद। सभी क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक करें। आपकी साइंस की क्लास सुबह होगी सात बजे से बच्चे, याद रखना, सुबह सात बजे से ज़रूर देखना। व्हाट्सअप यादव जी आप भी जाग गए हैं सो करके, ठीक है, सुबह हो गई है, पढ़िए लिखिए। हाँ हम्म सुबह हो गई है, हो गई है। तो चलें फिर बंद करा जाए, कुछ चाय पानी मिलेगा का आप? चलो फिर बहुत बहुत थैंक यू आप सभी को, बंद करते हैं। हाँ चलो ठीक है।